इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cutiliv Tablet एंटीहिस्टामाइन नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग विभिन्न एलर्जी स्थितियों जैसे हे फीवर, नेत्रश्लेष्मलाशोथ, कुछ त्वचा प्रतिक्रियाओं जैसे एक्जिमा, पित्ती और काटने और डंक के लिए प्रतिक्रियाओं के इलाज के लिए किया जाता है। इससे आंखों से पानी आना, नाक बहना, छींक आना और खुजली में भी आराम मिलता है। Cutiliv Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। आप इसके लिए जो खुराक ले रहे हैं उसके आधार पर आपके लिए आवश्यक खुराक भिन्न हो सकती है। यह दवा आमतौर पर शाम के समय ली जाती है, लेकिन इसे कैसे लेना है इस बारे में अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। आपको इस दवा की आवश्यकता केवल लक्षणों वाले दिनों में ही हो सकती है, लेकिन यदि आप इसे लक्षणों को रोकने के लिए ले रहे हैं तो आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए। यदि आप खुराक लेना भूल जाते हैं या सलाह से पहले इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं। यह दवा आमतौर पर बहुत सुरक्षित होती है। सबसे आम Side effects में नींद या चक्कर आना, मुंह सूखना, थकान और सिरदर्द शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं क्योंकि आपका शरीर इसे समायोजित कर लेता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि कोई भी दुष्प्रभाव बना रहता है या आपको चिंता होती है। इसे लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको गुर्दे की कोई समस्या या मिर्गी यानी कि दौरे है। आपकी खुराक को संशोधित करने की आवश्यकता हो सकती है या यह दवा आपके अनुरूप नहीं हो सकती है। कुछ अन्य दवाएं इस दवा के साथ परस्पर क्रिया कर सकती हैं, इसलिए अपनी स्वास्थ्य टीम को बताएं कि आप और क्या ले रहे हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से भी बात करनी चाहिए, हालांकि इसे हानिकारक नहीं माना जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।